नमस्ते। आज का पाठ है काव्यांश की सप्रसंग व्याख्या कैसे करें या काव्य-सौन्दर्य क्या होता है, संदर्भ किसे कहते हैं, प्रसंग कैसे लिखा जाता है, व्याख्या कैसे की जाती है और काव्य-सौन्दर्य क्या होता है। तो इस पाठ में हम उदाहरण सहित इन बातों को समझेंगे। छात्रों से अनुरोध है कि आप अपना पाठ्यक्रम देखें। अगर आपके पाठ्यक्रम में कविता को सप्रसंग व्याख्या सहित सिखाया जाता है, पढ़ाया जाता है और आपकी परीक्षा में प्रश्न पत्र में इस प्रकार के प्रश्न आते हैं जहां काव्यांश देकर सप्रसंग व्याख्या पूछी जाती है या फिर काव्यांश का काव्य-सौन्दर्य पूछा जाता है या फिर काव्यांश का शिल्प सौंदर्य ही पूछ लिया जाता है या फिर कुछ पंक्तियों को देकर उनका भाव अर्थ यानी भावार्थ पूछा जाता है या bhav saundry पूछा जाता है, तो आपके लिए यह वीडियो उपयोगी है। यह सिर्फ CBSE के स्टूडेंट्स के लिए नहीं है, सभी के लिए है जहां काव्य, हिंदी काव्य पढ़ा जाता है और परीक्षा में कविता का भावार्थ या व्याख्या सप्रसंग करनी होती है या काव्य-सौन्दर्य के बारे में लिखना होता है, ये उन सभी के लिए है। मुख्य रूप से यहाँ जो उदाहरण दिए गए हैं वे कक्षा 9 से 12 के बच्चों के लिए हैं। छोटी कक्षा में यानी कक्षा 8 तक जो कविता की व्याख्या हमें सिखाई जाती है, मैं एक जनरल बात कह रही हूँ कि स्कूलों में, स्कूली स्तर तक, कक्षा 8 के स्तर तक जब कोई कविता का हिस्सा दिया जाता है और उसकी व्याख्या करवाई जाती है तो प्रसंग पहले लिखते हैं एक हेडिंग और फिर दूसरी हेडिंग होती है व्याख्या। प्रसंग में ही पाठ्यपुस्तक कवि का नाम, कविता का नाम लिख दिया जाता है। जो प्रसंग है उस जिसकी हम जो व्याख्या करने जा रहे हैं उससे संबंधित बात भी लिख दी जाती है कि आगे क्या हम पढ़ने जा रहे हैं, वो प्रसंग हो जाता है। उसके बाद व्याख्या या जो भी हम आ, बात अपनी विस्तार से लिख रहे हैं वह इस व्याख्या की हेडिंग के नीचे लिखते हैं और हमारा उत्तर समाप्त हो जाता है। लेकिन कक्षा 9 से ऊपर, 9 और 10, 11, 12 कक्षाओं में जब काव्यांश की सप्रसंग व्याख्या लिखने के लिए कहा जाता है तब आपको प्रसंग में सिर्फ प्रसंग लिखना है और संदर्भ में सिर्फ संदर्भ लिखना है। और संदर्भ पहले लिखेंगे। संदर्भ का इंग्लिश में अर्थ होता है रेफरेंस। इसका अर्थ होता है कि किस सोर्स से आपने ये पंक्तियां ली हैं।
और सोर्स क्या है, आपकी पुस्तक है, पाठ है और किसने लिखा है वो लिखेंगे। तो जो अन्य बोर्ड हैं CBSE के अलावा उनमें पाठ्य पुस्तक लिखने के लिए कहा जाता है, लेकिन CBSE के जो, जो गाइडलाइंस हैं, CBSE में जो हमें बताया जाता है कि उसमें पाठ्य पुस्तक लिखना अनिवार्य नहीं है। जब आप संदर्भ लिखते हैं तो सिर्फ कवि का नाम और कविता का नाम लिखते हैं। और उसके बाद प्रसंग, प्रसंग क्या होता है? ये होता है कंटेक्स्ट, यानी जो बात आप आगे बताने जा रहे हो व्याख्या में उसे संबंधित बात। आप जैसे लेटर में एक सब्जेक्ट लिखते हैं ना, विषय लिखते हैं ऊपर के किस बारे में आगे आप लेटर लिखने जा रहे हैं, इसी तरह की ये बात भी होती है। जिसको पढ़ के एक या दो पंक्ति की, उसको पढ़ के पढ़ने वाला समझ जाता है कि आगे किस बारे में कवि बात अपनी विस्तार से कह रहा है या किस बारे में बात कही जा रही है। ये हो गया प्रसंग, इंग्लिश में इसको कंटेक्स्ट भी कहते हैं। उसके बाद हम लिखते हैं व्याख्या। व्याख्या में आप विस्तार से समझाकर उन पंक्तियों का भाव बताइए, उसको स्पष्ट कीजिए। और उसके बाद हम लिखते हैं विशेष, और इस विशेष में हम काव्य-सौन्दर्य लिखते हैं। पहले मैं उस प्रश्न का उत्तर कैसे लिखा जाएगा जहां सप्रसंग व्याख्या पूछी जा रही है उसके बारे में बता रही हूँ। संदर्भ लिखिएगा, जैसे मैंने अभी बताया आपको, जिसमें आप कवि और कविता का नाम लिखेंगे। अगर आपके टीचर पाठ्य पुस्तक के लिए कहते हैं तो पाठ्य पुस्तक का नाम भी लिखिए। CBSE के छात्रों को पाठ्य पुस्तक लिखने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ कवि और कविता का नाम लिखिए। फिर उसके बाद लिखिएगा प्रसंग, क्या आगे आप क्या बात कहने जा रहे हैं, कवि किस बारे में बताने जा रहा है या कवि ने किस बारे में इन पंक्तियों में बताया है। व्याख्या, अब आप जो पंक्तियां आपको मिली हैं उनकी व्याख्या कीजिए। जो भी भाव हैं उनको विस्तार देते हुए पंक्ति का अर्थ आपको समझाना है। विशेष, उसके बाद आप विशेष हेडिंग डालकर विशेष लिखिए या फिर काव्य-सौन्दर्य की हेडिंग डालकर काव्य-सौन्दर्य लिखिए। इसी विशेष में आप लिखेंगे कि कविता का मुख्य भाव क्या है, एक पंक्ति में लिखिए। और उसके बाद फिर आप लिखिए भाषा कैसी है, शैली कैसी है, उसमें शब्द शक्ति क्या है, रस क्या है, अलंकार क्या है, कोई खास विशेष बात। अब अगर यह कितने अंक का है, जैसे सपोज यह आठ अंक का है, तो आप देखिए एक अंक आपका संदर्भ का हो जाता है, प्रसंग का एक अंक हो जाता है, व्याख्या आपकी तीन अंक, पाँच अंक की होती है और एक अंक का हो जाता है विशेष। तो आप अंक के हिसाब से ही आप अपना मैटर लिखेंगे। तो आठ अंकों में इस तरह से विभाजन होता है। और अपना प्रश्न पत्र देखिए, वहाँ अंक विभाजन किस प्रकार से दिया गया है, उसके अनुसार अपनी शब्द सीमा और मैटर को विस्तार दीजिए। यहाँ एक उदाहरण देखते हैं, एक आदर्श उदाहरण देखते हैं कि अगर इस तरह से काव्यांश की सप्रसंग व्याख्या आती है। अच्छा, ये जो उदाहरण मैं बता रही हूँ ये कक्षा नौ से बारह तक की, बारह से आगे की जो कक्षाएं हैं बीए और एमए में जब हम व्याख्या करते हैं उसमें भी इसी प्रकार से हम लिखेंगे, संदर्भ लिखेंगे, प्रसंग लिखेंगे और व्याख्या करेंगे। लेकिन विशेष में हम काव्य-सौन्दर्य तो लिखेंगे ही, साथ ही साथ किसी अन्य कवि की सेम भाव लिए हुए कोई पंक्तियां हैं तो उनको भी मेंशन करेंगे। लेकिन कक्षा नौ से बारह के बच्चों को वह लिखना अनिवार्य नहीं। तो आप ये पढ़ सकते हैं पॉज करके, ये काव्यांश दिया गया है और कक्षा बारह के छात्र जानते हैं कि यह किस पाठ से लिया गया है। कवि का नाम लिखा और कविता गीतावली पुस्तक अंतरा भाग दो। प्रसंग में आप देख सकते हैं कि तुलसीदास ने माता कौशल्या के पुत्र वियोग का मार्मिक वर्णन किया है। जैसा कि मैंने बताया था, प्रसंग में हम उससे संबंधित बात लिखते हैं जो आगे हम बताने जा रहे हैं। तो क्या बात बताई गई है? पुत्र वियोग का मार्मिक वर्णन। राम के वन में जाने के बाद माता कौशल्या की क्या दशा हो गई है, इस पद के माध्यम से बताया गया है। अब यहाँ व्याख्या इन्हीं पंक्तियों की हम करेंगे और सरल शब्दों में करेंगे। माता कौशल्या राम के वन में जाने के बाद उनकी वस्तुओं जैसे धनुष बाणों को देखती हैं और उनकी छोटी छोटी सुंदर सुंदर जूतियों को निहारती हैं, तो कभी वे उन्हें अपनी आँखों और हृदय से लगा लेती हैं। कभी कभी तो वे बिल्कुल भूल जाती हैं कि राम अब यहाँ नहीं है और उन्हें पहले की भांति मीठे मीठे बोल बोल कर नींद से जगाती हैं और कहती हैं, हे पुत्र जागो, तुम्हारे मित्र और सभी भाई द्वार पर, दरवाजे पर खेलने के लिए तुम्हारी प्रतीक्षा कर रहे हैं और माँ तुम्हारे ऐसे चंद्रमा के समान मुख पर बलिहारी जाती है। कभी वे कहती हैं कि बहुत देर हो गई सोते हुए, अब उठो और महाराज के पास जाओ, मैंने तुम्हारी पसंद के सभी व्यंजन पकाए हैं, अपने साथियों और भाइयों को बुला लाओ, तुम सभी को खाता देख मुझे बहुत खुशी होगी। पर परंतु जैसे ही माँ को याद आता है राम तो वन में चले गए हैं, वे मूर्ति की एक चित्र की तरह हो जाती हैं। तुलसीदास माता की उस समय की स्थिति के बारे में बताते हैं कि जब राम उनके पास ही थे तब वे एक मोरनी की भांति प्रसन्नचित होकर राम के आगे पीछे घूमा करती थी। तो इस तरह से हमने इसकी व्याख्या की। के बाद हम लिखते हैं विशेष। आजकल विशेष ही हेडिंग में लिखने का चलन है।
काव्य-सौन्दर्य भी लिखेंगे तो गलत नहीं है, लेकिन अधिकतर इस तरह से आप देखेंगे विशेष ही लिखा जाता है। उसके बाद सिर्फ एक पंक्ति में आप बता दीजिए मुख्य भाव क्या है, माता के वात्सल्य प्रेम का वर्णन है। अब उसके बाद आप shilp saundary लिखेंगे। चित्र लिखी सी में उपमा अलंकार है, कौन सी भाषा का प्रयोग किया गया है, छंद कौन सा है, लय है, संगीत, संगीतात्मकता है या नहीं, गुण, रस, भाषा, अनुप्रास अलंकार, अलंकार। अगर आप लिखें कि कौन सी पंक्ति में क्या अलंकार है, रूपालंक, रूपक अलंकार आपने कहाँ देखा, उपमा, तो भी अच्छा विशेष में मैटर हो जाएगा। लेकिन आपको लगता है कि एक अंक के लिए इतनी सारी चीज़ें, तो ऐसा नहीं है। जब आप लिखेंगे तो आपको बहुत सरल लगेगा। भाषा लिखिए, छंद लिखिए और लय लिख दीजिए, बहुत आसान है। और अलंकार पहचानने आसान है, रस पहचानना आसा, आसान है। तो इतनी चार पांच बातें आप लिख सकते हैं, मुश्किल नहीं है। तो अभी हमने देखा था काव्यांश की सप्रसंग व्याख्या कैसे करें, और अब हम देखेंगे कि अगर किसी काव्यांश का सिर्फ काव्य-सौन्दर्य पूछा जाता है, जैसे कि CBSE की कक्षा बारह में हिंदी ऐच्छिक के प्रश्न पत्र में, तो उस समय काव्य-सौन्दर्य कैसे लिखें और कितना लिखें। bhav saundry और shilp saundary, इन दोनों से मिलकर बनता है कविता का काव्य-सौन्दर्य। तो देखते हैं उदाहरण। अब जैसे कि ये कक्षा बारह हिंदी ऐच्छिक के प्रश्न पत्र का एक प्रश्न है, जहां तीन काव्यांश दिए हैं और दो काव्यांशों का काव्य-सौन्दर्य पूछा गया है। तो वहां तीन तीन अंकों का एक उत्तर है। तो जैसे यह पहला प्रश्न है, यह काव्यांश दिया गया है और ऊंचे तरवर से गिरे बड़े बड़े पियर आए पत्ते, कोई छह बजे सुबह जैसे गर्म पानी से नहाई हो, खिली हुई हवा आई, फिर किसी चली गई, आई चली गई। तो जब आप लिखते हैं तो अच्छा है यहाँ संकेत लिखकर और पंक्ति का जो शुरू का वाक्यांश है या शुरू के दो शब्द लिख के डैश डैश करके लिख देंगे तो एग्जामिनर को आसानी होती है पहचानने में कि आपने कौन सा चुना है, क्योंकि तीन है ना उसमें। अब यहाँ पर काव्य-सौन्दर्य की हेडिंग डालकर पहले आप लिखिए भाव सौंदर्य। तो इन पंक्तियों का भाव सौंदर्य आप इस प्रकार लिखेंगे। कवि कहता है कि वसंत के आने पर सड़कों पर ऊंचे ऊंचे वृक्षों से बड़े बड़े पीले पत्ते गिरे हुए हैं और इन सूखे पत्तों पर जब पांव पड़ते हैं तो चरमराने की आवाज़ आती है। सुबह छह बजे की हवा में ऐसी ताजगी है कि जैसे वह अभी अभी गर्म पानी से स्नान करके आई हो और प्रसन्नता से खिल उठी हो। ऐसी ताजगी भरी हवा फिरकी की तरह गोल गोल घूमती हुई आई और चली गई। ये आपने भाव लिख दिया, यहाँ व्याख्या नहीं करनी है।
कई बार छात्र यहाँ यह गलती करते हैं कि यहाँ व्याख्या लिखने लगते हैं, जिससे उनका समय खराब होता है। तो काव्य-सौन्दर्य तीन अंकों का है और यहाँ bhav saundry डेढ़ और डेढ़ का shilp saundary हो सकता है, या अंक योजना आप देखें तो एक और दो अंक भी हो सकते हैं कि भाव का एक हो गया, दो shilp saundary का, डिपेंड करता है कैसी अंक योजना है। तो यहाँ हम ये लेकर चलते हैं कि डेढ़ अंक bhav saundry का और डेढ़ अंक shilp saundary का। अब इन पंक्तियों का shilp saundary देखें। shilp saundary में हम लिखते हैं भाषा, शैली कैसी है, बोली, भाषा में भी लिख सकते हैं आप, सरल सहज खड़ी बोली का उपयोग एक पंक्ति में, और अलग से भी लिख सकते हैं इस तरह। अतुकांत है पदावली, शब्द चयन क्या किया है, अलंकार अगर प्रयोग में लाए गए हैं तो कौन से हैं, गुण क्या है, अगर शब्द शक्ति पता है तो वह भी लिख सकते हैं, कोई ख़ास बात है उसकी तो वह वह लिख सकते हैं। बिंब उसमें है तो उनके बारे में आप एक पंक्ति लिख दीजिए। और इन्होंने यह भी लिख दिया कि व्यंग्यात्मक रूप से क्या बात कही गई है, वह भी लिख दिया है। शब्द चयन क्या है, इसमें तद्भव शब्दों का प्रयोग है, मानवीकरण, अनुप्रास, अलंकार है। अगर आप पंक्ति का उदाहरण दे के बता देंगे कि यहाँ मानवीकरण है और यहाँ अनुप्रास है तो और भी अच्छा है। अब हम देखते हैं कि परीक्षा में जब इस प्रकार का प्रश्न पूछा गया तब छात्र ने किस प्रकार से उत्तर दिया। तो यहाँ कविता का नाम और कवि का नाम छात्र ने लिखा है, अच्छी बात है। और उसके बाद मुख्य भाव में उसने लिखा है, उसका भाव सौंदर्य बताया है कि ऊसर, बंजर आदि शब्दों के जरिए समाज में व्याप्त कुरीतियों और रूढ़ियों को तोड़ने की बात कही है। इस समय यह I think अंक योजना में एक अंक का है और ये दो अंक का, इसलिए सिर्फ इतनी सी बात लिखकर बात खत्म कर दी गई। अब shilp saundary हम देखेंगे। अच्छा है कि आप हेडिंग में लिखिए, जैसे यहाँ हेडिंग में नहीं लिखा, लेकिन हेडिंग में लिखेंगे bhav saundry और उसके बाद यहाँ shilp saundary, तो अच्छा लगता है देखने में। shilp saundary में आप देखें, तोड़ो तोड़ो में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार, अलंकार की बात की। सबसे पहले हमेशा भाषा लिखा करिए, लेकिन यहाँ छात्र ने भाषा के बारे में लिखा नहीं है। लिखना चाहिए कि भाषा कैसी है, खड़ी बोली है, सरल सहज भाषा है। तोड़ो तोड़ो में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है।
देशज शब्दों जैसे बंजर, चरती, परती आदि का प्रयोग किया गया है। बिंब विधान का सुंदर प्रयोग किया है। काव्य में चित्रात्मकता, लयात्मकता का संयोग है। भूमि के जरिए समाज में व्याप्त कुरीतियों और रूढ़ियों पर व्यंग किया गया है। तो इस तरह से यह कविता का एक अच्छा उत्तर आप देख सकते हैं। bhav saundry की हेडिंग नहीं डाली, डालनी चाहिए। नहीं लिखेंगे तो मार्क्स तो नहीं कटेंगे, लेकिन प्रस्तुति अच्छी लगती है। और उसके बाद shilp saundary, क्योंकि काव्य-सौन्दर्य का प्रश्न है तो आप इस तरह से हेडिंग डालकर लिखेंगे अपनी बात तो अच्छा लगेगा। प्रस्तुत काव्यांश जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित नाटक स्कंद गुप्त के काव्य भाग देवसेना से लिया गया है। काव्यांश में देवसेना की व्यथा का मार्मिक चित्रण किया गया है। यहाँ bhav saundry में सिर्फ एक बात लिखी गई है और ये बात, ये जो इसका bhav saundry है, ये आप यहाँ पर और जोड़ सकते हैं कि जीव देवसेना जीवन के उस मोड़ पर है जहाँ स्कंदगुप्त का प्रणय निवेदन भी उसे खुशी नहीं दे पाया। उसके बाद आप shilp saundary में लिखें कि भाषा खड़ी बोली संस्कृत निष्ठ है या तत्सम शब्दों का प्रयोग है। उसके बाद आप लिखें इसमें अलंकार कौन से हैं, जैसे रूपक अलंकार है गहन विपिन और तरु छाया में, और अनुप्रास अलंकार कहाँ कहाँ देखने को मिले। तो यहाँ आप देखिए कितनी बड़ी गलती की है, श्रमित और स्वप्न ये अनुप्रास अलंकार के उदाहरण नहीं है, श श है और स स है, तो ये, ये गलती की है। अनुप्रास अलंकार यहाँ हो सकता है, न और न, ये उदाहरण आप दे सकते हैं। तो इस तरह से आप जो भी बातें लिख रहे हैं shilp saundary में ध्यान से सोच समझ के लिख दीजिए। आशा करती हूँ अब आपको प्रसंग, संदर्भ, व्याख्या, काव्य-सौन्दर्य, shilp saundary, bhav saundry, इन सभी शब्दों के अर्थ समझ में आ गए होंगे। कैसे इन्हें लिखना है, उत्तर में अपने उत्तर को प्रभावी कैसे बनाना है, ये समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।